कि स्रीमत भागवत क्या महिमा क्या है महतम्य क्या है तो एक तरफ दुनिया की सारी संपत्ती रखी गई और एक सारफ स्रीमत भागवत रखा गया तो भी श्रीमत भागवत का ही पलड़ा भारी राच भक्ति ज्यान वेराग्य युक्त जहां कथे होती हैं वही स्रीमत भागव कथम ब्रह्म्हान दिह मोखन शुतिष्चिन्ता वरो भवा तरितंगम्यते कृतकृतष्य गमनंतलः पीदारानि सुन्य चितोष्चि गटवितायकना तवेत मुप्त संगस्य मोचितंबदका संकाद रिसी ने पूछा है ए देवरिसी आज आपका मुख मलीन क्यूं है चिंता के भाव क्यूं है इतने ठके ठके क्यूं रहते हो तो कि संत ठकता नहीं हो है हमारे सिस्य आये आश्रम पर दो तीन दिन तक रहे बाद में कहें गुरुजी सो जाओं तीन दिन रात दिन जगना पड़ा स्वाहा स्वाहा यगी हर समस्या का समाधान तीसरे दिन बोले गुरुजी सो जाओं मैंने बोला बेटा मैं सो रहा हूं और तुमसे काम करवा रहा हूं तो ऐसी भासा बोलो साथ में तो मैं भी जगरा हूं बोले गुरुजी तुम्हारे क्या मतलब है हमारे तो सो नहीं पड़े कि संथ ठकता नहीं कि जिस तरीके से प्रमात्मा का अंतु नहीं है ऐसे संथ की शक्ति का अंत नहीं है क्योंकि जिसके अगराने भुटाओं चोदा वर्स निरंता उपवास है और आज भी भोजन नहीं है और रहेगा भी नहीं लेकिन यह जो है यह मा भगवती की सकती है हमारे पास तो कुछ है नहीं महाराज हम तो कहते है कि मैं कोई वक्ता नहीं हूँ वालक नादान स्रोता वक्ता ग्यान घंदियोच्वाकादान आप कहेंगे कि वक्ता स्वामी ब्रह्मांडपुरी श्रोता सेखावत राजे सर्मसंकर या धेर सारे लोग लेकिन नहीं मेरे भाई वही वक्ता है वही श्रोता है वो यहां बैठके बोल रहा है वहां बैठके सुन रहा है वुसी के लिला देवरिशी नारद ने बताया है कल हम आपको कथा की और ले चलेंगे कि मैं देवरिशी नारद ने कहा कि देखो संकादरिशी मेरे मन में पीड़ा है और कभी भी संत को पीड़ा स्वयम के लिए नहीं होती है ध्यान रखना संत को अपने दर्द से पीड़ा नहीं होती है संत की करुणता तब जगती है संत के मेद्रों में आतु तब आते हैं जब वो दूसरे को रोता हुआ देख लेता है भाई स्वयम के लिए संत कभी नहीं रोता है जिसे अपने अंत का भ्हान होता है और दिसे अंत का गैन वो क्या रोएगा अभी चे अप्राहिल को एक गटी हुआ अभी माता स्री और भ्रमलीन होमरी सारह को ह hug अ और अमारे भाई या भी बेटे हमारे अंग ये लिए तारे पटे सारे रो रहे एक तरफे माताजी हो हमाता जी सारे भाई रो रहे और मैं मंद मंद मुश्कराःत कर रहां वने क्यों रो रहे हो यह दो नहीं था इससे रोक लोगे, सारे रुदन करते रहे, और मैं तो मन ही मन बार्वा और सोला ध्यागीता का पाठ करता रहा, क्योंकि मेरी मा ने मुझे पैदा किया है, मेरी मा मर जी नहीं सकती, जिसने समाध को ऐसा संत बेविया हो, उसकी जौला में सामर हुआ करती रुदन किसके लिए, जमाने से रोने का क्या भी प्राय है, देवरिशी के नारद में आशु है, करुणता है, लकिन सोयम के लिए नहीं, कहते हैं, अहां तुन पृत्वी आतो, अहां तुन पृत्वी आतो, ग्यात्वा सरवोत शम्मतिह, मैं पृत्वी लोक में गया था, ब्रह्मन करने गया था, सब जगां जाकर मुझे ग्यान हुआ, कहां कहां, हरी छेत्रम, कुरू छेत्रम, प्रियागा, कोदावरी, कासी, त्रिवेणी, सभी तिर्थों में जाके आया, लेकिन मेरे मन के कहें सुल्चित्ति नहीं, क्योंकि योगी योग छोड़ चुका है, और भोगी भोग में लिपत हो गया है, धर्म प्रवक्ता कथा को बेचने लगे है, ब्रह्म और विद्या को बेचने लगे है, हर व्यक्ति पाप के बाप लालच के पीछे भागने लगा है, पिता पुत्र की मरियादाएं खतम हो गई है, हमें वड़ी वेदना हुई, हम उस भाव को लेकर चिंतित हैं, क्योंकि यह सब काली के कलिकाल के फल्चे हैं, और हम चाहते हैं कि इसका कोई मुक्ती निकले, तरुणी प्रभुता गेहे, बड़ी सुंदर लाइना है, संकर तमारे, अमडू जो यह है, यह भागवत कता, राम कता है, हर आदमी के जीवन में आधारी थे, इसलिए मैं पहले माफी मांग लेता हूं, कोई ऐसा मत कहना, बाबा जी मुझे कह रहे, क्योंकि मैं तो ठाकु तरुणी प्रभुता गेहे, शालको बुधिदायका है, कन्या विक्काणी लोभध्या तीने चकालकम, देवरिशी नारज कहते हैं घर में, शालक का मतलब साला, हमजिए अबेट, घर में बाप की सलाह नहीं ली जाती है, साला सलाहकार बन गया है, कन्याओं को आदि सक्ती महा सक्ती नहीं, अगर हम लोग कहीं जाते हैं बड़े गर्व से जब कभी जल्पान हो जाए, और कहीं हमारी बेहेन माता जल्पान लेकर आती है, तो बड़े गर से आज कल का पढ़ा लिखा परिवार इंट्रोड्यूस कर रहते हैं गुरुजी गुरुजी हां जी सीज माइ मिसेच वाह रियली और मिसेच वाट दू कैने स्पीक नाउ पाट बाउट मिसेच आर यू अडरिश्टेंड लिए नाज से बोलते सीज माइ मिसेच मिसेच सब्द का मतलब मैं मंत से नहीं बोल सकता डिक्सेनरी उठा कर देख लेना उत्तम élect van नहीं है हमारे भारतिय संस्कृति में सब्द प्र भी आम नहीं जोड़ते हैं स्री मति अर धांगनी जीवन संगनी श्री का मतलब लक्षमी मती का मतलब सरस्वति यानि हमारी आदिसक्ति माध सरस्वति और लक्षमी जिसके घर में आ जाए ना उसका बेड़ा पार हो जाए और अगर ये मिस्यज आ जाए तो मिसिव जी करे भाई अभी आप देखो स्री मती या मीसे अज़ू है बाकी डिक्सेनिर पढ़े लेना हम काम पढ़े लिखे बाबा लोग है यह दो चार लाइन भी आप लोगों से सीख गए बोलते बोलते बाबाओं काम पढ़ा है लिकाई हो इतने साले का सलाह चल रहा है पिता पुत्र की मर्यादा खतम हो गई है ब्रामण अपने खोड़े सुप्चार विधी से विमुख हो गए है ए सनका दिरिश्यों अब ये बताओ कैसे क्या करें क्योंकि वहाँ पर मैंने एक दिरिश्य देखा क्या देखा वहाँ पर मैंने देखा एवं पस्ये नकले दोसान पर्यतन्न मीहमान आमुनम् तटमा पन्नों यत्र लीला हो रभूता ब्रिधाउ तुपतिता लार्शा नेचनव चेतनव खोसुशंते प्रभोधन्ते रूदाती चतयो पुरहा देल दिशी नारत केते माराच मैं वहाँ गया एक अदुतिये चमतकार एक घटना देखा तो बड़ी वेदना होई क्या देखा एक विद्ध पुत्रों को अपने दोपुत्रों को लेकर के एक इवा अवती रुदन कर रही है एक माद सक्षी रुदन कर रही है और उसके आसपास कोई नहीं है संत को देखते ही चिला पड़ी ओ भो ब्राम्हन चनिकतिष्टा ओ भो ब्राम्हन चनिकतिष्टा मम किंताय पिनास्तया दर्सलं तवलो तश्ट्रा सर्वगता हरं परम्ह तो रिशी नारसी के भो भो फेशादो खड़ मांत्र के लिए लुप जाओ मेरी समस्च्याओं का समाधान करो मैंने सुना है का सुना है मैंने तुना है कि आपके दर्शन मात्र से ही जुनिया बदल जाती है जारत ने उसकी तरफ देखा और अगली पंसियों ने भक्त और भाव को संत के विचारों को करने के लिए छोड़ दिया के बहुधा तव वाके न के बहुधा तव वाके न दुख शान्ति भवी स्यती यदा भागम भवेद भूरी भवतो गल्सनम तदा बक्ति कहती है देविशी नारत महुधा कई बार अनेक रूप से अनेक प्रकार से आपके सब्दों के स्रवन मात्र से दुखों का नास हो जाता है कि यदा भावम भवेद भूरी यदा भाग्यम भवेद भूरी यदा प्र जन्त के दर्शन होते हैं जहां हम कथा को छोड़ेंगे क्योंकि माताय भी मंगल कलस्यात्रा से हैं काफी ठकी हुई हैं सब लोग खड़े हो जाए आनंद लेते हुए आर्थी उतारे करें नहीं कल भक्ति के पुत्र ज्यान वैराक के चेतन्य आनंद घाट हरिद्वार में कथा का स्रवन गोकरण दुंदकारी उपाख्यान की कथा आकरूर जी का असंतोस उधव जी ने जब कहा स्वामी जी जा रहे हो ऐ विहारी तू जा रहा है तुझसे यारी करने वाले कैसे रहेंगे उन्होंने का में भले ही जा रहा हूं, मैं स्वयम को इस भागवत में समस्त सक्तियों सहित समाहित कर ले रहा हूं यानि भागवत का दर्शन सयम प्रभु के दर्शन के समान होगा कल यहां तक कठाय चलेंगी भगवान के अवतारों का वर्णन होगा पर्चो अवतारों का वर्णन होगा उसके बाद जैसी परक्रिया होगी हमारे आयोजिक जी कुछ कहना चाह रहे हैं उसके वादार्ति की त प्रवे पधारेला भाविक भक्तों महाराश्री नो फूंख मा परिश्यापीदों पुझे महाराश्री भबाणपुरी जी महाराश्री एक अजार आठ महामनलेश्वर्थ महाराश्र मा जलगावनी पासे यह नो आत्र आवेलों छे के भ्रमान पूरी स्वामी क्रिष्णानन्द पूरी फार्वसी पूर्वाम आभे छे, स्वामी जी पोते संज्यासी छे, आप जानुस्वारू पाज कर लाग बोलू इस शेलू नथी, पर सतक विराम तर्याविना इस बोलता रहा है अधे मात वन्यान नो अपन ने खाला है छे, आने अधे अधे विरुपन ये करीरे आछे आजे हलो दीवसतो, कदाच मोटी संख्याना आभीशकी आजे, आने बपुरे आपना लोकुरे जराव भुवनी ट्यूपन छे, घरू गरुमियों नो ताप पन अतर चाले छे ले, घरा बदा भक्तों ये आभीशक्याने पन अतरे जेम फ्रुड़ संख्या दिखाई छे, अपने अववतिकाले सम्रेप्रमाने अजर थे ये, आने कखानों पूरो लईये, हीवी बदाने भीननती छे, आवतिकाले सवारे नवथी बार, दरोज आवतिकाल थे, याँ बार निकड़िया एटले जमनी तरफ, आयुर्वेदी किसा सिबीर नो मंडब बनामा मारोज, ये सवारे नवथी बार दर्म्यान दरोज अग्यार में ताइक सुधी, आँ ठीकी सा सिबीर चालवनों, येने हठीला रोगों केवाए, कि मरता ना होए, येन आपने हरान करता होए, तो बधा भाईब्यानों पूरो लाब लईशके हो, तो ये रोगों निदान पन करता होए, भूगों की दवापन आपसे, मात्रे तोरुपिया रदीश इसन ठीए ये या कारेले उपर तमी कमा करावसो तमने पावती मरसे, अने कर्म प्रमाने जेते गे फंडर नी अंदर तमने मुखलवामा आवसे अने तमने दवापना, हमना जेम करूने के स्वाइन फ्लू अमना गुजराक माजी भेलायो, येना माटे येमने आवान करूने, कि मारे पासे के स्वाइन फ्लू ना बर्दी लाओ, तो हम फ्रत अल्लाक मा तो येने प्रथम तबक्ये येन निर्मुण करीज, आने 24 अल्लाक नी अंदर तो स्वाइन फ्लू मताड़ी देज, इवी बधी दवाओ ना ये जानकार छे, साइन्टिफी गृते, वैज्नानी गृते बधू तमने कई शके, बच्चे पत्रकार परिशदती आना पहला, इवकर ते पत्रकारों जे प्रश्णों पूछा, येना जारे स्वामी जी जवाब बाप्या, तारे पत्रकारों ने ल आउथी वादरे वादर लावलेवा माटे विननती छे, आजे मारी सामें गणा बदा दूर दूर थी, राजगोर थी, राजस्थान जोदपूर थी, वादा फॉन आवेला छे, क्यारे स्वाव थाई तो दूर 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 थी लोगों जो वहीं आवता होई तो आपने कई पूरो लाथियम ना देई, अपने बदाने कबर थी, अपने कोई पन प्रकार्ने, वह माय वगर अपनने या कथा आपी छे, वह मोटी वस्तू क्यावाई, अतरे, क्यों आपने कोई पन प्रकार्ने, बुलाओ नि बुलाओ, यहाँ चाहित है कर से चिंख ऐता है को ड़ुस करल आखा है सब्सक्राइब का नाथ है आडेनी बड़ंगे तो कि अद्किन सब्सक्राइब गर्णा सब्सक्राइब लाइव तो सब्सक्राइब अधिक लग नंबर मेड़े आपना मैसाना के लग मित्रोए अमबाजी मा दातानी एंदर केंप करता था यह मित्रो एलने में थायू के महाराश्री ना बूलाविये केटले ही मैं फॉन कर्योग केत तमें गुझरात्मा आओ हमारी अमबा जीनी पदियात्रा के वी मोटी निकलेसे निहालो दर्शन को रमाजी न अने खरेकर यह फॉन करियो अन्य महाराश्री आइन आवी गया अने अमबाजी ना दर्शन पन कर्या भावी भक्तों ने मल्या प जीक में आवया अने राम सेवा समीतियों नो एक विद्या करेकम एधर मिया न तो एनो फॉन आवयो कि हुँ स्वामी जी ने लईन आविये चिये में लेक्टू स्वामी जी आवया तो अत्ती उत्तम सोना मा सुगंध भले अने एरी ते कारेकरम में आवया अने एवखते जी पुलिया और अपर अपन ने लाग्यू के एमना मां बग्ता तरीके एक शारी छाप छे अने खाली बोलवा खातर बोलता न न थी कांके यहां नो जी आस्रम चेने एसाचा संतोना आस्रम चे यहां सरम टीवी पर न थी कोई सुक्सु विदाना साधनों पर राखता नथी अने जमा साध्ड़ी छे ना उपर उंगे छे इतले एमने कोई वल्गन छेद ने अतर आपने जुविए चिक मोटा मोटा संतो मोटा मोटा आस्थ्रमों बनावी लिजे वैभाव अने विलास भोगवे अने पची जिए कई अवा कारणा माँ था यह अपने बदा जानिये ची एमना माई छेद नी एमने मात्रे मनमा हतू के हूं आईया तमने कथा करिया आपू यह कथा सरवजन हीताए थाए सरवजन ना सुख माटे थाए कल्यान माटे थाए मारे पईसो लेवान हो ना थी तबेजी वेवस्था कर यह वेवस्थमा हूं पेसिस यहू यह नहीं का मने आम मंच बनाओ क्या स्टेज बनाओ अथा आपने घणी मेहनद करनी मना यह एमनों सुख आपी दीदू बदारे पाकी महरास्री यह इच्छा पंणो तो राक्दा अपना आवलो मोटो मंडब बनाए वो छे तो यहनो भर लागी गया पत्रीका पॉटिघ चापाओ मा जाहरात वावी गई आने काल्थिक इतलाक मेहमानों पन आपना अचे डिगरीटी मोटा के बाए ने दाकला तरेके मोटा साहब छे काले आवाना छे ड्येसब आवाना छे डिस्टिक बेजिश्टिक कोट ना आजे नियाय दीस यह आवाना चे आवा अलग लोग को हवे पच्छी न समय मा आवानी शरुवात थासे तो आप सवने मारी खास विननती चे के महारास्त्री ना भागवत ग्न्यानी अग्नों पूरे पूरो लावापन उठागी यू नबने क्या धर्ती खाली से याए काल्ती कदाच वधर हिंदी तो बोले थोड़ों कदा सम्झाए ना सम्झाए घनी वक्ते उठागे वच्चे वच्चे गुज्रादी पन तूट अपकावे छे इतले आपना थोड़ों ख्याल पना आवे के मुश्केली माना पड़िए इतले इनो रस्तों पने मिली पासे छे तो आप सवने खास विनलती छे के आयरुवेदिक चिकिसानों लाब लए और भागवद ग्रियान अग्रों लाब लए बदानों खुब कुवाबार बद्धी मुटी संख्या मकालती आइए तन्यवाई चलिए आ राजेशी से खावद जी जैसे खाव अन वैसे हो जाए मन और जैसे प्योप पानी वैसे हो जाए बानी यह पानी का असर है और आज तो पहला दिन आज जैसे देखिएगा जिस तरीके से आज चांद 16 कलाओं से परफूर नहीं हो जाएगा ऐसे क्रिपना उतार पूरे अटार पूरे पूरे आज इन मारेशक, सबस्क्राइय मडियव लासे कि अन्ही दाहर करूंगी जोग अदूधा श्रब्र सुषें लिए सब्सक्राइब से अधें ? ना ऑल और धुट्र वह अधे लिए था अधें ? कट बूग अधे सब्सक्तान तोड़के करो जाने, और आनाम के संधिया खेल की तोइं के लिए हर कुझे से अपते तोगी कोई तई कहे कोई अगयों कोई के कोई और मैं तो कहूं का मरिया बाला को यह वह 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 व को तर तुमेंगग झाला, यट बाला, यारा येह! मेरा देवानी जनी मेरी तो है कर दो है कर दो है कर दो कर दो कर दो कर दो इन्यवाने के दो कर दो बाला ह्याटा है कर दो कर दोका कलव़ का धग, कि अजया जब सार चारी कि अ रेजह चारी कर lettuce से नह डेड़ा रि सब्सक्राव को पर Τररों छी कर दोफ你कारी जय कर दो एक कर दो दो में कर में था By cities कि अबाम रिमीे ही कि अबाम रिमी अबाम कि थो गईल झाल झाल कि अबामब र now हूच रहक स्धुश झाल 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 गो तोग शड़ा जो छाग हाँ छ्मधझ ले जमी गाटारी ह socksél को ंुतारी हुआ को थे ततवाना भॉआकि गफाना को छाधि कि लागी हाँ जम्हिस जैंकि आगकि खऴाना हो छोग हाँ को आख बुटारी हुआ को थे लागा कि निने औरिमाव अच्छी एपे और ये यहाज। करते हैं झाल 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 झाल